पैरों में कपड़ों की जूते और हाथों में दंड कुछ ऐसी ही तस्वीरे विजय दश्मी के दिन देश भर में दिखाई देती है विजय दश्मी यानी रामण देहन का दिन असत्य पर सत्य के विजय का दिन ऐसी माननेता है कि रामण वद से पहले भगवान राम ने आट दिन तक उपवास रखा था नवे दिन आदी शक्ती दुर्गा के शक्ती रूप की अर्चना की थी शस्त्रों को माता को समर्पित किया था और शस्त्रों का भी पूजन किया था इसके बाद राम ने दुर्गा माता से विजैखा आशिरवाद प्राप्त किया था इसके बाद जब राम ने धनुश उठाया था तो रामण के घमंड को चूर चूर कर दिया था तभी से भारत में शस्त्र पूजन और आदिशक्ती की आराधन की परंपरा चलिया रही है नवरात्रों के नौ दिन तक दुर्गा माता घर-घर में वास करती है विशेश पूजा के बाद नवे दिन माता के सिध्धी दात्री रूप की पूजा की जाती है और माता से अपनी मनोकामनाई पूरी करने का आशिरवाद मांगा जाता है कन्याओं को माता का रूप मानकर कन्या पूजन किया जाता है नवरात्र के आखरी दिन मध्यपरदेश के पूर्व मुख्य मंत्री शिवरा सिंग चोहान ने भी कन्या पूजन किया उन्होंने अपने हाथ से कन्याओं को भूजन परोसा और कन्याओं से आशिरवाद भी लिया यही है कि हम बेटियों को देविया मानें, उनका सम्मान करें बेटियों के विनाईय स्रिष्टि नहीं चल सकती जहां बेटूँं का मान संमान और इज्जत होती है वहीं पर देवी मा की किरपा वरस्ती है और मा से मैं यही प्रार्थन करता हूँ कि जन्ता की जिन्ति जिन्दिगी में सुकसंबरिधी आये रिदी सिधी आये सब पर उनकी किरपा की बरसा गौरक्ष पीट के पीठा धीश्वर और यूपी के मुख्य मंत्री योगी आद्यतेनात ने भी नवरात्र के नवे दिन माता दुर्गा की आराधना की उन्होंने विधी विधान से हवन पूजन किया और फिर कन्या पूजन भी किया प्रंप्रा में नारी ससक्ति करण और मात्री सक्ति के प्रती सम्मान ब्यक्त करने और उनके ससक्ति करण के संकल्प का भी एक परव है भारत के पूर्वी हिस्से में दुर्गा पूजा धूमधाम से मनाई जाती है पश्चिम बंगाल के साथ ही असम और ओडिशा में दुर्गा की आराधना होती है बंगलादेश में भी दुर्गा पूजा की जाती है ऐसी माननेता है कि महिशा सुर से लड़ते हुए दुर्गा को कई दिन हो गए थे और विज़ा दश्मी के दिन देवी दुर्गा ने महिशा सुर को मारा था तब ही से ये परंपरा चलिया रही है इस तोहार पर पूरा बंगाल खास तौर पर सर्जता है और इस प्रदेश में ये साल का सबसे बड़ा पर्व होता है पूरा बंगाल सजा हुआ है और दुर का पांडालों में भक्तों का हुजूम उमड रहा है विज़ा दश्मी पर देश से बुराई का अंत हो देश के दुश्मनों का हनन हो और भारत देश तरक्की पर बढ़े यही सब ही कामना कर रहे है ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया